तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं सभी लोग होंगे मज़े में। तो दोस्तों आज जो हमारे पास फ़ोन है वो पोको का X3 है। दोस्तों इसके अंदर टच काम नहीं कर रही है। दोस्तों आज हम आपको इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करके दिखाएंगे कहाँ से ये दिक्कत आती है, क्या करना पड़ता है। दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिएगा और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पर दिखाई रहा हूँ, टच काम नहीं कर रही है। मैं इसके सारे पत्तों को कर लेता हूँ दोस्तों रिमूव और बोर्ड को लगाऊँगा पीसीबी स्टैंड में। तो दोस्तों सील्ड मैंने ऑलरेडी इसकी काट ली है और जो हमारी आईसी आईसी पूरी तरह दिख रही है दोस्तों। यहाँ पर काम करने वाला हूँ मैं इसके सीपीयू के अंदर, कैसे इसके सीपीयू की कटिंग करनी है, कैसे रिवॉल्व करना है, कैसे लगाना है, पूरा सारी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को जरा सी सी भी आप स्किप नहीं करिएगा। अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो एंड शेयर कर दो। दोस्तों यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं ग्लू कटर। ग्लू कटर से इसकी ग्लू को काट रहा हूँ दोस्तों। जो एक ग्लू होती है साइड में एक्स्ट्रा पड़ी हुई, जब तक हम इस ग्लू को नहीं काटेंगे दोस्तों सीपीयू हमारा इजीली बाहर नहीं आएगा। तो ग्लू कटर का इस्तेमाल और एसएमडी का इस्तेमाल यहाँ पर मैंने किया है। और जो दोस्तों यहाँ पर मैंने एयर जो रखी है दोस्तों, एयर रखी है दोस्तों साठ और टेम्परेचर रखा है तीन सौ बीस। और दोस्तों मशीन का जो इस्तेमाल करा है, मशीन इस्तेमाल करी है आठ सौ इकसठ डी डब्ल्यू जो कि क्विक की होती है। तो दोस्तों यहाँ पर कटिंग कर ली है मैंने बड़ी ही ध्यानपूर्वक। आपको बड़े ध्यान से कटिंग करनी है, कोई भी कंपोनेंट रिमूव ना हो, ख़राब ना हो या कोई भी लेयर ना कटे। और दोस्तों अब मैं रिमूव करने वाला हूँ अपने सीपीयू को। यहाँ पर ईएमएमसी को कर लिया है मैंने पूरी तरह कवर्ड, जिससे कि सीपीयू उतारते समय हमारी ईएमएमसी ख़राब ना हो, उसका पेस्ट ख़राब ना हो, उसकी बोले ख़राब ना हो।
तो दोस्तों सीपीयू उठाने के लिए यहाँ पर जो मैंने एयर का इस्तेमाल किया है वो किया है साठ का और टेम्परेचर जो है हमारा है 320 है दोस्तों, और कोई भी ज़बरदस्ती नहीं करनी है। सीपीयू उठाने का कॉमन और सिंपल तरीका यही होता है दोस्तों, जब हम उसको चारों तरफ से हीट करेंगे, हीट करने के बाद दोस्तों कंपोनेंट को बड़े ध्यान से देख लेना है। जब हमें लगे कि हमारा कंपोनेंट पूरी तरह ड्राई हो चुका है, यानी बिल्कुल हिलने के मूड में है, जो उसका सोल्डर है वो पिघल गया है, उसी दौरान दोस्तों हमें यहाँ पर ग्लो कटर को सीपीयू के अंदर डालना है और डालने के बाद दोस्तों कोई भी ज़बरदस्ती नहीं करनी, बड़े ही प्यार से हीट करते हुए सीपीयू को उठा लेना है। दोस्तों प्रिंट टूटने का ज़्यादा रिस्क रहता है क्योंकि पेस्टेड हमारा सीपीयू होता है, ब्लैक पेस्टेड, लेकिन इतनी हार्ड ग्लो नहीं होती ताकि हमारे प्रिंट रिमूव हो सकें। देख सकते हैं बड़ी ही ईजिली यहाँ पर मैंने सीपीयू को बाहर कर लिया है दोस्तों। तो दोस्तों सीपीयू को रिवॉल्व कर लिया है मैंने। रिवॉल्व करने की कोई भी वीडियो मैंने नहीं बनाई है क्योंकि दोस्तों रिवॉल्व करना काफ़ी ईजिली है। इसके पेस्ट को हटाना मैंने पिछली वीडियो में दिखा दिया था जब नोट टेन एस करा था दोस्तों, रीस्टार्ट प्रॉब्लम है उसमें दिखा दिया था कैसे हमें कटिंग करनी है। दोस्तों अब मैं फिक्स करने वाला हूँ यहाँ पर सीपीयू को। सही डायरेक्शन अनुसार सीपीयू को मैंने रख लिया है और ऊपर से यहाँ पर पेस्ट लगा लिया है मैंने, उसके बाद सीपीयू रख दिया है और मैं अब एसएमडी से हीट करूँ। यहाँ पर मैंने हीट का इस्तेमाल किया है दोस्तों, जो हीट है हमारी वो 320 है और जो हमारा एयर है एयर साठ है यहाँ पर। और दोस्तों बड़े ही आराम से मैं इसको चिपकाने वाला हूँ, यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, नीचे कमेंट्स ज़रूर लिख दो। दोस्तों अगर आप चाहते हैं मैं किसी अदर टॉपिक पर कोई वीडियो बनाऊं वो भी आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर इस्तेमाल किया है मैंने पेस्ट रिलीफ का पाँच सौ उनसठ एल। दोस्तों सीपीयू अभी सही बैठा नहीं है, यहाँ पर सीपीयू बैठ चुका है हमारा पूरी बढ़िया तरीके से, बोर्ड भी ठंडा हो गया है। अब हम इसको चेक करने वाले हैं कि हमारा फ़ोन की जो टच की प्रॉब्लम थी वो शॉर्ट आउट हुई है या नहीं हुई है। तो दोस्तों कुछ वीडियो मैं नहीं बना पाया हूँ, हो सकता है आपको अच्छी ना लगी हो क्योंकि मैंने पूरी वीडियो नहीं करी है। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हम वीडियो नहीं बना पाते। दोस्तों अब मैंने इसको कर लिया है पैक। पैक करने के बाद मैं चेक करूँगा कि हमारी टच वर्क करी है नहीं करी है, फ़ोन ऑन हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों कभी-कभी कोई परेशानी ऐसी हो जाती है कि हम नहीं वीडियो शूट कर पाते पूरी। तो दोस्तों प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, नीचे कमेंट ज़रूर लिख दो। मैं ऐसी ही वीडियो लाता रहूँ दोस्तों हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बारे में। तो दोस्तों बोर्ड ठंडा हो चुका है, अब हम इसको चेक करने वाले हैं कि बोर्ड चालू हुआ या नहीं हुआ।
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मोबाइल तो हमारा चालू हो गया है, लेकिन टच चलेगी या नहीं चलेगी वो आगे ही पता लग पाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर टच चल चुकी है हमारी, हमारा मोबाइल सफलतापूर्वक ओके हो गया है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कर दो। जय हिंद, हम फिर मिलेंगे अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।